हे गाइस, ताज़ा खबरों के लिए लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और तुरंत खबर पाने के लिए घंटी के बटन को दबाएं।
अरे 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 आपल्या घरात कुणाचं लग्न आहे का? पूर्ण बस्तच घेऊन आली आहेस. किती हे कपडे?
अरे हिरा टेक्सटाइल्स मध्ये मॉन्सून सेल चालू आहे. फिफ्टी पर्सेंट पर्यंत ऑफ आहे. सो डिझायनर साड्या lehenga chunari Punjabi suits leggings western wear dress material night gown सह आता जॉकीचे men's and women's exclusive innerwear पण आहे. म्हणून.
आजच भेट द्या हिरा टेक्सटाईल्स हरिओम मार्केट शहर पोलीस स्टेशन मागे जळगाव.
हम करें तो चमत्कार और तुम करो तो क्या? कुछ जगहों पर यह कहावत बहुत अच्छी तरह से लागू होती है। अभी हाल ही में शनिवार के दिन नासिक में धूलिया परिवहन कार्यालय के अधिकारी राहुल कदम ने अपने ही कार्यालय में काम करने वाले नागेश पाटिल के खिलाफ फोन पर गाली गलौज और मारपीट की धमकी की शिकायत दर्ज करवाई है। बता दें कि नागेश पाटिल के खिलाफ इससे पहले भी कुछ पुलिस थानों में रिपोर्ट दर्ज है एवं उनके ही वरिष्ठों के पास कई सारी शिकायतें भी हैं और इसी संबंध में नागेश पाटिल पर कार्यवाहियां तो चल ही रही है। सिर्फ इतना ही नहीं, कुछ समय तक नागेश पाटिल सस्पेंड भी रह चुके हैं। बावजूद इसके एक बार फिर से अपने वरिष्ठ को फोन पर गाली गलौज करना और उन्हें मारपीट की धमकी देना उनके लिए मुसीबत साबित हो सकता है। आपको बताएं कि परिवहन विभाग की 24 तारीख को चयन समिति की बैठक धूलिया कार्यालय पर थी, लेकिन शायद इस गोपनीय मीटिंग की गुप्त बातें भी लीक हो गईं और नागेश पाटिल तक ये बातें भी पहुंच गई कि उसमें किस किस का नाम पदोन्नति के लिए दिया गया है अथवा नहीं। और ये गुप्त बात मीटिंग से दो दिन पहले शायद नागेश पाटिल को पता चली, जिसके बाद उन्होंने अपना आक्षेप वाला खत परिवहन विभाग के उच्च अधिकारियों को लिख दिया। लेकिन ये लेकर शायद वो स्वयं नहीं, बल्कि उनके मित्र और उनके साथ ही पुलिस में शिकायत के साथ ही सुल्तान मिर्जा नामक तथाकथित आरटीओ एजेंट गए और सोशल मीडिया पर उन्होंने ही पदोन्नति वाली मीटिंग के दिन उच्च अधिकारियों के कार्यालय वाले बोर्ड के साथ फोटो और उसके साथ साथ नागेश पाटिल की आक्षेप वाला खत भी शेयर किया। अब उसी दिन ये सब आक्षेप वाला खत शेयर करना जिस दिन पदोन्नति की मीटिंग थी, क्या साबित करता है? यही ना कि ये सभी किसी तरह पदोन्नति के काबिल उम्मीदवारों को रोकने के लिए चयन समिति पर दबाव बनाना चाहते हैं। खैर, चयन समिति में कोई नौसिखिए नहीं, बल्कि उच्चतम समझ वाले अधिकारी होते हैं, जिन्हें इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि पदोन्नति उन्हीं की हो सकती है जो अपने क्राइटेरिया को पास करते हैं। अब विभाग को यह सोचना चाहिए कि आखिरकार शिकायतकर्ता को गोपनीय जानकारियां कैसे मिली, किसने दी, और उसके पक्ष में काम नहीं होने के कारण ही शायद शिकायतकर्ता नागेश पाटिल ने राहुल कदम को फोन पर धमकी और गाली गलौज की।
क्योंकि उनकी सोच के मुताबिक राहुल कदम उनकी तरक्की में रुकावट ला रहे थे और उनके खिलाफ वरिष्ठों को रिपोर्ट भेज रहे थे। सूत्र ये भी बताते हैं कि नागेश पाटिल भी इसी तरह से कई अधिकारियों की तरक्की में रुकावट लाने वाले खत, शिकायतें डिपार्टमेंट को लिख चुके हैं। लेकिन अब जब उनके खिलाफ कोई कार्यवाहियां हो रही है तो उन्हें इस बात पर गुस्सा रहा है। खैर जो भी हो, खबर यही है कि नंदुरबार में कार्यरत परिवहन कार्यालय के कर्मचारी नागेश पाटिल के खिलाफ धारा 507, 506, 504 के तहत नासिक के गंगापुर पुलिस थाने में शिकायत दर्ज हुई है और आगे आने वाले समय में पुलिस अपनी कार्यवाही करेगी। लेकिन इस तरह कार्यालय और कर्मचारी अगर आपस में ही एक दूसरे की तरक्की में रुकावट लाते रहेंगे तो फिर कार्यालय में काम कौन करेगा? वैसे भी परिवहन विभाग इन सब बातों में जरा आगे ही रह रहा है, अतः परिवहन आयुक्त को भी इस और ध्यान देना ही चाहिए ताकि शिकायतें कम और काम ज्यादा हो सके। और ये भी जानकारी हासिल करनी चाहिए कि धूलिया कार्यालय में कौन है जो विभाग की गुप्त जानकारियां ऐसे लोगों को देता है जो विभाग के लिए मुसीबत बनते हैं। जलगांव से आनंद शर्मा की रिपोर्ट, इंडिया आप तक न्यूज के लिए।
गहने जो सजाए हसीन लम्हों को, हजारों डिजाइन्स जो बने मुस्कुराहट की वजह, विरासत जो जगाए हर मन में विश्वास। रतनलाल सी बाफना ज्वेलर्स, जहां विश्वास ही परंपरा है।